This is me Abis Zaidi. अच्छा, आज की वीडियो का टॉपिक ये होने वाला है कि Amazon के ऊपर जब हम Shipment plan क्रिएट करते हैं, सो हम दो एस के यूज़ को एक बॉक्स के अंदर, एक Shipment plan के अंदर किस तरह Amazon के FBA वेयर हाउस के अंदर किस तरह सेंड कर सकते हैं। आज की वीडियो का यही टॉपिक होगा। स्क्रीन पर चलते हैं और चलकर देखते हैं। आपने अपने सेलर सेंटर के ऊपर, और सेलर सेंटर पे आने के बाद थ्री डॉट पे आपने क्लिक करना है and then you have to go inventory option, ठीक है। यहाँ पर आप आएंगे मैनेज ऑल इन्वेंट्री के ऊपर। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपकी जो प्रोडक्ट्स हैं वो सारी यहाँ पर आ जाएंगी। आपने देख लेना जिस भी प्रोडक्ट, जिन भी एस के यूज़ को आप, अ, जो है FBA करना चाहते हैं, श-, Amazon के वेयर हाउस सेंड करना चाहते हैं, उन्हें आपने सेलेक्ट कर लेना है। फॉर सपोज हम कोई दो प्रोडक्ट्स को अपनी यहाँ से, अ, FBA करना चाहते हैं, हम उन्हें चेक मार्क करेंगे। लेफ्ट साइड के ऊपर हमारे पास मार्क, चेक मार्क का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे हम मार्क करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे सबसे ऊपर यहाँ पर एक्शन ऑन टू सेलेक्टेड, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे सेंड एंड रिप्लेनिश इन्वेंटोरी, ठीक है, इसके ऊपर आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, ये आपको अलर्ट, अ, यहाँ पर एक अलर्ट दे देगा, ये कहेगा कि you have selected two listing for the send inventory action, do you want to continue. तो आपने यू यस कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप यस कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है Shipment plan क्रिएट करने का जो पेज होता है वो पूरा इंटरफेस आ जाएगा। शिप फ्रॉम, यहाँ पर आप देखेंगे शिप फ्रॉम फर्स्ट नंबर पे आपके पास आ जाता है शिप फ्रॉम, आपकी इन्वेंट्री कहाँ से आ रही है। ये वही एड्रेस होगा जहाँ से भी आपकी इन्वेंट्री आ रही है। अ, अगर चाइना से आ रही है तो आपका यहाँ पे चाइना सप्लायर का एड्रेस होगा। अगर यूएस में कहीं से आ रही है या पाकिस्तान कहीं से भी जा रही है वो एड्रेस यहाँ पर आएगा। एड्रेस को ऐड करने के लिए आपने इसके ऊपर सिंपल क्लिक करना है। यहाँ पर डिफरेंट एड्रेस मेरे पास ऐड हुए हैं, ऐड कॉन्टैक्ट में आकर आपने जो है यहाँ पर एड्रेस ऐड कर देना है पूरा, और उसको सेव एंड क्लोज पे जैसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर सेव हुआ हुआ एड्रेस आ जाएगा और ये आपको यहाँ पे शो होने लग जाएगा ये एड्रेस। उसके बाद आपके पास मार्केट प्लेस की, अ, मार्केट प्लेस डेस्टिनेशन आ जाती है, जो भी मार्केट प्लेस सेलेक्ट हुई है बाय डिफॉल्ट यूएस हुई है। हम आपने सेलेक्ट की हैं जिनका आप Shipment plan क्रिएट करना चाहते हैं, जो एस के यूज़ आप वन बॉक्स में सेंड करना चाहते हैं। अच्छा, उसके बाद आप देखेंगे पैकिंग डिटेल। पैकिंग डिटेल में आपके पास होंगे टू ऑप्शंस, जिसमें से आपने इंडिविजुअल यूनिट्स को सेलेक्ट रहने देना है। और यहाँ पर आप इसको एडिट पर आएंगे तो यहाँ पर आपसे पूछेगा कि प्रेप जो है कैटेगरी, अ, जो नीड है वो कौन करेगा। तो आप अगर इसको सेलेक्ट कर लेंगे no prep needed, for suppose हम यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर आपको इस तरह का ऑप्शन आएगा। सो अगर आपकी प्रोडक्ट को कोई प्रेप की नीड नहीं है तो आप इस पर सेलेक्ट करेंगे नो प्रेप नीड और उसके बाद सेव कर लेंगे। अभी हमारा, अ, हुआ हुआ है, हमने इसको कर लिया है तो हमारे पास ये, अ, ऑप्शन नहीं दे रहा है। हमने इसको नो प्रेप नीडेड पर, अ, सेलेक्ट कर लेना, उसके बाद सेम इसी तरीके से दूसरे प्रोडक्ट को भी कर लेना है।
उसके बाद आप आगे आएंगे, यहाँ पर आपको देखें आपने इंडिविजुअल यूनिट सेंड कर रहे हैं एक ही बॉक्स में, तो आपको यहाँ पे बॉक्स का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा, हमने यहाँ बॉक्स इंटर नहीं करना, बॉक्स की हमने डिटेल्स आगे जाके देनी है, बिकॉज हम जो है एक ही बॉक्स के अंदर दो एस के यूज़ को सेंड करना चाह रहे हैं। सो यूनिट फॉर एग्जांपल हम भेजना चाह रहे हैं पाँच यूनिट इसके, पाँच यूनिट इसके, बट उससे पहले यहाँ पर आपको दे रहा है एक्सपायरेशन डेट, एक्सपायरी डेट दे रहा है ये। ये एक ऐसी प्रोडक्ट है जिसकी एक्सपायरी डेट मौजूद है। तो आप क्या कर सकते हैं, इसको देख सकते हैं जो भी एक्सपायरी डेट है, अगर आपको नहीं पता तो आप वन आफ्टर वन ईयर की भी दे सकते हैं, एक साल बाद की इसकी एक्सपायरी डेट दे दें तब भी कोई इशू नहीं है। फॉर एग्जांपल हम इसको दे देते हैं और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको देने लगेगा print S K U label, F N S K U label आप डाउनलोड कर लेंगे, यहाँ से सिंपल क्लिक करेंगे और यहाँ से फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेंगे जिस भी फॉर्मेट में आप करना चाहते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट स्टैंडर्ड फॉर्मेट हुआ हुआ होता है और ये चेंज होती है डायमेंशन, मैंने अपने लिहाज से इसको सेट किया हुआ है तो आप भी अपने लिहाज से इसे देख सकते हैं जो भी आपका प्रेप या आपको नीड हो जिस डायमेंशन की और जिस भी फॉर्मेट की। सो फॉर एग्जांपल ये सेलेक्ट हुआ हुआ है, आप यहाँ से देख लेंगे। उसके बाद यहाँ से आप जो है लेबल्स को डाउनलोड कर लेंगे, जितने भी आपको लेबल डाउनलोड करने हैं सिंपल आप प्रिंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपके पास डाउनलोड होकर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख लें ये डाउनलोड होकर आपके पास आ गए। अब फाइव आपने डाउनलोड करने थे, फाइव लेबल्स आ गए आपके पास। सेम इसी तरीके से आप इसे कैंसिल करेंगे और इसके भी कर लेंगे। उसके बाद आप रेडी टू पैक पे क्लिक करेंगे और इधर भी रेडी टू पैक पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर भी आपके पास सेम ऑप्शन आ जाएगा, आप वहाँ से भी कर सकते थे और उसके बाद आप यहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से प्रिंट और एस के यू लेबल आपके पास दोनों के एक साथ आ जाएंगे, अलग-अलग भी किए जा सकते हैं और साथ भी किए जा सकते हैं, ऐसा कोई इश्यू नहीं है इसमें। आ, मैं जैसा आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ तो आपने प्रॉपर इसको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आप क्लिक करेंगे पैक इंडिविजुअल यूनिट्स के ऊपर। देन आपका फर्स्ट स्टेप जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड स्टेप के ऊपर आप आ जाएंगे और आने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे बॉक्स की इंफॉर्मेशन आपसे मांगने लगा। सो इसको आप रीड आउट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपसे कह रहा है कि everything will fit into one box, multiple boxes will be needed. So you are going to send every all S K U in one unit, ठीक है, both two S K Us in one box. So आपको सेलेक्ट करना है everything will fit into one box. जिसने भी एक बॉक्स के अंदर दो या दो से ज़्यादा एस के यूज सेंड करने हैं अपने चार चार पाँच पाँच यूनिट, तो उसने ये सेलेक्ट करना है everything will fit into one box, क्योंकि आप एक बॉक्स में सेंड करने जा रहे हैं। उसके बाद सिंपल आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे। सो यू विल सी कि आपके पास डायमेंशन के ऑप्शंस आ जाएंगे, बॉक्स डायमेंशन आपकी आ जाएगी, जो भी आपकी बॉक्स डायमेंशन हो, जो भी आपके प्रेप वाले ने या जिस किसी ने भी आपको दी हो, तो वो यहाँ पर आप सिंपल इंटर कर देंगे। हम रैंडम इंटर कर रहे हैं।
आपने एग्जैक्ट करनी है ताकि आपकी शिपिंग वगैरह जो है चार्जेस सही बने। उसके बाद वेट डाल देंगे आप, एल बी इसमें वेट होगा ये। उसके बाद आप क्लिक करेंगे कंफर्म पैकिंग इन्फॉर्मेशन के ऊपर। सो, यहाँ पे एक एरर दे रहा है, box weight does not meet the expected minimum 7.76 L B. So आप यहाँ पे देख लेंगे मिनिमम जितना है, तो आपने उस लिहाज से इसको ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर आप आ जाएंगे और ये कैलकुलेट एक ऑटो कर भी लेता है, तो आप देख लेंगे मिनिमम क्या है, हम इसको 8 दे देते हैं। यहाँ पर इसने देखें हमें आगे जाने दिया। उसके बाद कंफर्म एंड कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। ये आप आ गए स्टेप टू के ऊपर, ठीक है। फर्स्ट स्टेप आपका कंप्लीट हो गया जिसमें हमने इन्वेंट्री और जो है बॉक्स की डिटेल दे दी। सेकंड स्टेप्स के ऊपर आप आ गए कंफर्म शिपिंग। शिप डेट, आप किस डेट को शिप करने वाले हैं, ये इसका कोई ऐसा इशू नहीं है। अगर ये आप पहले की दे दें तब भी कोई इशू नहीं है। आप एक एस्टिमेट दे सकते हैं जब भी आपकी इन्वेंट्री शिप होने वाली है। अगर आप आज ही करने वाले हैं सो आप आज की डेट दे सकते हैं, आगे की करना चाहते हैं, हम दो दिन बाद करना चाहते हैं, हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपके पास आ जाता है शिपिंग मोड। आपके पास टू टाइप के शिपिंग मोड होते हैं, एस पी डी और L T L, small parcel delivery और less than truck load. So अगर आपकी जो है पार्सल जो है छोटा है और ट्रक लोड जो है लेस देन ट्रक लोड है, मतलब कि पैलेट वगैरह के ऊपर आपका पार्सल नहीं जाएगा और जैसे हैवी मशीनरी वगैरह नहीं है तो आपने इसको सेलेक्ट नहीं करना है। स्मॉल जो बॉक्सेस में आपके पार्सल जाएंगे तो उसको आपने एस पी डी सेलेक्ट करना है। यहाँ पर हमने एस पी डी सेलेक्ट कर लिया, स्मॉल पार्सल डिलीवरी। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको Amazon ने एड्रेस दे दिया जहाँ आपने where you have to send your inventory. So यहाँ पर आप देखेंगे उसका एड्रेस आ गया, ये एड्रेस आ गया Amazon के वेयर हाउस का, ये आपका एड्रेस आ गया जिस वेयर जिधर से आप अपनी इन्वेंट्री को सेंड कर रहे हैं, ठीक है। इसको आपने एग्जैक्ट देखना है, आपका एड्रेस ठीक होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपकी सारी डिटेल्स आ जाती हैं। बॉक्स वन है, एस के यू टू है, यूनिट्स क्योंकि दो प्रोडक्ट्स आप सेंड कर रहे हैं, और यूनिट्स टेन है, फाइव फाइव यूनिट्स हमने ऐड करे थे। वेट इसका है एट एल बी, ठीक है। बॉक्स वन है तो एक बॉक्स के अंदर दो हमारे प्रोडक्ट जा रहे हैं। सो ये सारी यहाँ पे डिटेल आ गई। अगर आप U P S Amazon partner carrier से सेलेक्ट करते हैं सो आपको ये चार्जेस पे करने पड़ेंगे उसको six point one seven dollar जो कि आपके शिपिंग के चार्जेस हैं। तो अगर आप नहीं सेलेक्ट करते तो फिर आपसे यहाँ सेलेक्ट करेंगे और फिर नीचे ट्रैकिंग देंगे। फॉर सपोज इस केस में हम सेलेक्ट करना चाह रहे हैं तो हमने इसके ऊपर सिंपल क्लिक कर देंगे और एक्सेप्ट चार्जेस एंड शिपिंग के ऊपर क्लिक करेंगे, कंफर्म कर देंगे इसे। ये कुछ सेकंड लेगा, उसके बाद आपको स्टेप थ्री के ऊपर ले जाएगा।
यहाँ से आपने सेकंड स्टेप को अपना कंप्लीट कर लिया। थर्ड स्टेप के ऊपर आप आ गए। यू विल सी के यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है बॉक्स के लेबल को प्रिंट करने का, ठीक है। ये सारी डिटेल्स आपके पास आ रही होती है और यहाँ पर आपके पास जो है सब कुछ आ रहा होता है। यहाँ से आप शिपमेंट जो प्लान क्रिएट कर रहे हैं उसका नेम को भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। रीनेम करके यहाँ पर आप जो भी लग, लग इस नेम में जो भी आप जो अपने शिपमेंट प्लान का नाम रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने इसको चेंज कर रहे हैं, आप अपने लिए इसको चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद शिपिंग आईडी बाकी सारी चीज़ें आ जाती हैं। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर आपने यहाँ से वो बॉक्स के लेबल को प्रिंट कर लेना है। सिंपल आप प्रिंट के ऊपर क्लिक करेंगे, अगर फॉर्मेट वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप देख सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जो हुआ होता है फोर बाई सिक्स इंचेस ये ही नॉर्मल इसको प्रिंट किया जा रहा होता है। प्रिंट के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो लेबल प्रिंट हो जाएंगे। इस तरह का आपको बॉक्स लेबल मिल जाते हैं। देखें एक बॉक्स लेबल आपको मिल गया क्योंकि हमारा एक ही बॉक्स था। सो सिंपल। इसके बाद आप व्यू ट्रैकिंग डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका शिपमेंट प्लान प्रॉपर क्रिएट हो जाएगा और आपको शिपमेंट की जहाँ पर आपकी शिपमेंट सारी नज़र शिपमेंट प्लान नज़र आ रहे होते हैं वहाँ पे आपको नज़र आना शुरू हो जाए। इस तरह से आप अपने दो प्रोडक्ट्स को एक बॉक्स के अंदर Amazon के वेयर हाउस तक सेंड करते हैं। I hope this video will help you मिल सके। Thank you for watching this video. अल्लाह हाफिज़।